हेलो स्टूडेंट्स, आज हम देखेंगे transposition of conductors in transmission line. Transposition of conductors समझने के लिए आपको दो चीज़ समझना ज़रूरी है। फर्स्ट है आपका सिमेट्रिकल कंडक्टर और अनसिमेट्रिकल कंडक्टर्स। ये जो दो है सिमेट्रिकल कंडक्टर और अनसिमेट्रिकल कंडक्टर्स, वो दो कॉन्फ़िगरेशन है कंडक्टर के अरेंजमेंट का, ठीक है। सिमेट्रिकल कंडक्टर क्या होता है, जहाँ पे कंडक्टर एक दूसरे से इक्वल डिस्टेंस पे हो, वो आपका सिमेट्रिकल कंडक्टर कहलाता है। जैसे कि आप डायग्राम में देख सकते हो, यहाँ पे तीन कंडक्टर है, कंडक्टर ए, कंडक्टर बी और कंडक्टर सी। तो तीनों कंडक्टर एक दूसरे से क्या है, इक्वल डिस्टेंस पे प्रेजेंट है। कंडक्टर ए और बी के बीच का डिस्टेंस कितना है, डी। कंडक्टर बी और कंडक्टर सी के बीच का डिस्टेंस कितना है, डी। सिमिलरली सी और ए के बीच का डिस्टेंस भी कितना है, डी। मतलब कंडक्टर के बीच का डिस्टेंस किसी भी कंडक्टर से देखो क्या है, इक्वल ही आ रहा है। किसके इक्वल है, डी। तो ये क्या कहलाता है आपका सिमेट्रिकल कंडक्टर, ठीक है। मतलब जो कंडक्टर इक्वल डिस्टेंस पे हो वो आपका कौन से कॉन्फ़िगरेशन के अंदर आएगा, सिमेट्रिकल कंडक्टर के अंदर आएगा। दूसरा हम देखते हैं अनसिमेट्रिकल कंडक्टर, मतलब जहाँ पे कंडक्टर जो है वो एक दूसरे से इक्वल डिस्टेंस पे डिस्प्लेस्ड ना हो। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कंडक्टर ए है, कंडक्टर बी है और कंडक्टर सी है। ए और बी के बीच का डिस्टेंस कितना है, डी वन। ए और सी के बीच का डिस्टेंस कितना है, डी टू। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे अगर मैं हर कंडक्टर का एक दूसरे से अगर डिस्टेंस निकालूँ तो वो क्या है, अलग-अलग है। तो ये आपका क्या कहलाता है, अनसिमेट्रिकल कंडक्टर। ट्रांसमिशन लाइन में आप जानते हो कि थ्री फेस होते हैं, आर वाई बी। यहाँ पे मैंने इसको ए बी सी लेके एग्जाम्पल दिया है, ठीक है। अब देखते हैं अगर ट्रांसमिशन लाइन में, ट्रांसमिशन लाइन में क्या होगा, तीन फेस होगा, ए बी सी या फिर बोल लो आर वाई बी। अगर ट्रांसमिशन लाइन में जो तीन फेस है, मीन्स जो कंडक्टर्स हैं आर वाई बी या ए बी सी, अगर वो तीनों जो है अनइक्वल डिस्टेंस पे डिस्प्लेस्ड हो, ठीक है, उन तीनों कंडक्टर के बीच में डिस्टेंस जो हो अलग-अलग हो, तो क्या इफेक्ट पड़ता है, तो क्या इफेक्ट पड़ेगा, अगर वो अनइक्वल डिस्टेंस पे है तो क्या होगा, हर कंडक्ट हर कंडक्टर का इंडक्टेंस भी अलग हो जाएगा और दो जो कंडक्टर के बीच में कैपेसिटेंस फॉर्म होता है वो भी क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा, वो भी क्या हो जाएगा, डिफरेंट हो जाएगा, ठीक है। इससे क्या होता है कि अगर हमारा सिस्टम में बैलेंस लोड है फिर भी जो वोल्टेज ड्रॉप होगा हर एक कंडक्टर में उसकी वैल्यू अलग-अलग हो जाती है, ठीक है।
इसके साथ ही क्या होता है, कंडक्टर अगर अनइक्वल डिस्टेंस पे है तो कंडक्टर के बाहर जो मैग्नेटिक फील्ड बनता है वो भी ज़ीरो नहीं होता है, ठीक है। जिसके कारण क्या होगा, transmission line के नियर में अगर कोई दूसरी लाइन है तो उसमें इंडक्शन के थ्रू वोल्टेज प्रोड्यूस हो जाता है, ठीक है। तो इस इफ़ेक्ट को कम करने के लिए हम कंडक्टर का ट्रांसपोजिशन करते हैं। ट्रांसपोजिशन मीन्स हम उसके पोजीशन को एक इंटरवल के बाद उसके पोजीशन को चेंज करते हैं। तो ट्रांसपोजिशन का मतलब क्या हुआ, कंडक्टर के पोजीशन को हम दूसरे एक पर्टिकुलर टाइम इंटरवल के बाद दूसरे कंडक्टर के पोजीशन से रिप्लेस करते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे लिखा है जो भी लाइन का टोटल लेंथ है उसके वन थर्ड लेंथ में एक कंडक्टर के पोजीशन को दूसरे कंडक्टर के पोजीशन से चेंज कर दिया जाता है, ठीक है। तो आप इस डायग्राम में देख सकते हो यहाँ पे कि जैसे कि ये आपका फेस ए है, ठीक है। फेस ए को मैंने क्या किया, ये फेस ए है, यहाँ पे फेस बी जा रहा है और यहाँ पे फेस सी जा रहा है, ठीक है। तो फेस ए क्या हुआ, कुछ टाइम तक इसी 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 लाइन में चला, उसके बाद क्या कर रहे हैं हम फेस ए का पोजीशन चेंज कर रहे हैं। फेस ए अब किसका पोजीशन ले रहा है, यहाँ पे डाउन होके वो क्या हो रहा है, अब यहाँ पे फेस ए, फिर इसका पोजीशन हम चेंज कर रहे हैं, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे फेस बी का पोजीशन ऐसा था, कुछ टाइम के बाद हम फेस बी का पोजीशन चेंज कर रहे हैं, ठीक है। कुछ टाइम के बाद फिर फेस बी का पोजीशन चेंज करें। सिमिलरली फेस सी का भी पोजीशन चेंज होगा, फेस सी पहले यहाँ है, कुछ इंटरवल के बाद उसका पोजीशन चेंज होगा, वो दूसरे कंडक्टर के पोजीशन को रिप्लेस करेगा, अगेन यहाँ से उसका पोजीशन रिप्लेस हो रहा है। तो ट्रांसपोजिशन ऑफ the line क्या होता है कि कंडक्टर के एक पोजीशन को कंडक्टर के दूसरे पोजीशन से रिप्लेस करना आपका क्या कहलाता है, ट्रांसपोजिशन ऑफ द लाइन कहलाता है।